Hi, welcome to Achievers Academy. आज हम Ohm's Law पढ़ने जा रहे हैं इस वीडियो में। इससे पहले हमने करंट पढ़ लिया है, potential difference पढ़ लिया है। तो वीडियो को पूरा देखना तभी अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, पूरी तरह से कॉन्सेप्ट बेस्ड है। यदि आप नहीं देखोगे, कहीं पर स्किप करोगे तो बहुत सारी चीज़ें स्किप हो जाएगी। तो अच्छे से देखना वीडियो को। स्टार्ट करते हैं पर Ohm's Law, ठीक है। अब Ohm's Law करने से पहले हम पिछले टॉपिक का एक क्विक रिवीजन देखते हैं कि हमने कौन सी टर्म्स पढ़ी हैं पिछले दो वीडियोस में, ठीक है। एक टर्म हमने पढ़ी थी दैट इज़ करंट, ठीक है। एक हमने पढ़ा था potential difference, दो हमने पढ़ा था, एक हमने पढ़ा potential difference, एक पढ़ी करंट। तो पहले देखते हैं करंट क्या होती है, ठीक है। करंट क्या था? Rate of flow of charge, rate of flow of charge, यही हमने पढ़ा था, ठीक है। और rate of flow of charge को हमने डिनोट कैसे किया था? करंट को आई से डिनोट करते हैं तो चार्ज हमारा Q से डिनोट होता है और अपॉन टी हो जाता है टाइम, क्योंकि रेट के हिसाब से। Potential difference को हम वोल्टेज भी बोलते हैं। और ये क्या होता है? ये होता है वर्क डन। Potential difference क्या था, हमने क्या पढ़ा था? Work done in moving a charge from one point to another point, यही हमने पढ़ा है। और इसका जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था वो क्या पढ़ा था हमने? V is equal to W upon Q, यही हमने पढ़ा था, वर्क डन अपॉन चार्ज। तो वर्क डन होता है हमारा W और चार्ज हमारा होता है Q, यही हमने पढ़ा था। यूनिट की हम S.I. यूनिट की बात करें यदि, तो S.I. यूनिट हमने क्या पढ़ी थी? करंट की यूनिट हमने पढ़ी थी एम्पियर, डिनोट करते हैं कैपिटल ए से। और potential difference को हम वोल्टेज कहते हैं V, इसके हमने यूनिट पढ़ी थी वोल्ट, इसको डिनोट करते हैं कैपिटल वी से। तो ये सब ध्यान आ गया होगा आपको, रिवीजन के लिए मैंने एक बार इसका रिकॉल करने के लिए आपको फिर से बता दिया, इसका ध्यान रखना। अब यहाँ पर हम एक नई चीज़ भी पढ़ेंगे Ohm's Law में। एक तो फार्मूला हम निकालेंगे Ohm's Law का, दूसरा हम एक पढ़ेंगे टर्म resistance, ठीक है। उसको डिटेल में पढ़ेंगे थोड़ा सा अगले वीडियो में, लेकिन एक आइडिया यहाँ पर लेते हैं।
तो देखो resistance क्या होता है, resistance अब हमारा करंट है, हमारा इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं conductor में, तो जो conductor में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं तो उसको कौन फ्लो करा रहा है, potential difference यानी कि वोल्टेज। लेकिन क्या होता है कि कहीं पे रुकावट भी तो हो सकती है उसमें। अब वो रुकावट जो है यानी कि वो अपोज करेगा करंट के फ्लो को। आ रहा है समझ में? भाई आप यदि सपोज अपनी गाड़ी दौड़ा रहे हो रास्ते में, ट्रैफिक नहीं है तो गाड़ी बहुत आराम से जाएगी आपकी, लेकिन यदि ट्रैफिक है तो क्या है, आप स्लोली स्लोली चल पाओगे। तो सेम चीज़ तो यहाँ पर है। यहाँ पर क्या है, ये यदि हमारा conductor है सपोज, ये हमारा एक conductor है, ठीक है, और इस conductor में बहुत सारे हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, इस तरह से बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो केवल इलेक्ट्रॉन्स तो नहीं है ना, साथ में इसके एटम भी तो हैं, ठीक है। ये सपोज मेरे एटम हो गए, तो इलेक्ट्रॉन्स भी हैं, एटम भी हैं। तो अब ये इलेक्ट्रॉन्स को मूव करना है। अब यदि यहाँ पर इंटरप्शन ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन्स कैसे पास हो पाएंगे, नहीं हो पाएंगे पास इजीली। तो वही चीज़ है आपका resistance. यदि इलेक्ट्रॉन्स इजीली पास नहीं हो पा रहे, यानी करंट इजीली फ्लो नहीं हो पा रहा है, मीन्स वहाँ पर क्या है, सम resistance है, कोई चीज़ हमें, कोई चीज़ जो है वो करंट के फ्लो को रेजिस्ट कर रही है, अपोज कर रही है, ठीक है, यानी कि कोई उसका वो फ्लो करना चाहता है करंट, लेकिन कोई उसको रोक रहा है, कैसे चले, नहीं हो पाएगा। तो ये क्या है, यही resistance है। तो अभी हमने देखा कि जो करंट है वो हमको, जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं सपोज, कौन फ्लो करा रहा है, potential difference. तो यदि वोल्टेज ज़्यादा है तो करंट ज़्यादा होगी, वोल्टेज कम है तो करंट कम होगी। लेकिन एक और भी चीज़ होती है जो कि resistance होती है, जिसकी हम यहाँ पर बात करेंगे, एक आइडिया हम यहाँ पर लेंगे, बाकी हम आगे अगले वीडियो में देखेंगे resistance के बारे में डिटेल में। यहाँ पर हम एक आइडिया लेंगे। तो यहाँ पर resistance क्या है, it opposes the flow of current. ये क्या करता है, it opposes the flow of charge. अब चार्ज को फ्लो नहीं होने देगा तो करंट तो कम हो ही जाएगी। तो ज़्यादा resistance होगा किसी मटेरियल में तो करंट उतना कम फ्लो होगी, कम होगा तो उतना ज़्यादा फ्लो हो जाएगी। तो ये डिपेंड करता है। अब यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं, ये एक्सपेरिमेंट जो आप देख रहे हो, ये एक्चुअली मैंने एक्सपेरिमेंट इसलिए आपको शो किया है क्योंकि आप लोग लैब तो जा नहीं रहे हो, ये एक्सपेरिमेंट तो आपके सिलेबस में है, आप कर नहीं पाओगे। तो मैंने कहा ठीक है, आपको एक आइडिया मिल जाएगा, सिर्फ for giving an idea I have taken this image. अब देखो यहाँ पर क्या है, जो Ohm's Law पढ़ने वाले हो आप, उसमें क्या है, कि वोल्टेज जो potential difference है वो आपके करंट, जितना potential difference आप दोगे उतना ही करंट हो जाएगा। मीन्स यदि आप बढ़ाओगे तो करंट भी बढ़ जाएगा, उसको घटाओगे तो करंट भी घट जाएगा। यही देखना है हमको। तो अब हम करंट को यदि हमको देखना है कि बढ़ रहा है या घट रहा है तो हमें उसके लिए क्या चाहिए, हमें चाहिए उसके लिए एमीटर। ठीक है, वोल्टेज बढ़ रहा है या घट रहा है वो देखने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए वोल्ट मीटर। और हम जो सर्किट बनाते हैं, सर्किट में हम क्या क्या अटैच करते हैं, सेल अटैच करते हैं। ठीक हो गया, हमने एमीटर को देखो, एमीटर को हमने सीरीज़ में लगाना है, हमने सीरीज़ में लगाया। ये आपका सेल से ये आ रहा है वायर, ये स्विच हो गया और ये आपका एमीटर लग रहा है। फिर एमीटर के एक एंड पे ये लगा हुआ है और दूसरे एंड से आपने क्या कनेक्ट किया है, ये देखो इधर से ये वायर जा रहा है, ये जा रहा है दूसरा वायर, ये दूसरे एंड से कनेक्ट हो गया। तो एमीटर आपका सीरीज़ में है, ये स्विच से कनेक्ट है एक साइड से ये, और एक साइड से ये इधर बैटरी से, और ये जो सेल है ये देखो इस साइड से ये दूसरे साइड से स्विच के कनेक्ट है। तो ये एक सीरीज़ कनेक्शन है। लेकिन जो वोल्ट मीटर है वो कहाँ कनेक्ट होता है, देखो वो पैरेलल कनेक्ट होता है, राइट। और ये किसके अक्रॉस कनेक्टेड है पैरेलल, नाइक्रोम वायर के। नाइक्रोम वायर क्या है यहाँ पर, रजिस्टर, रेजिस्टेंस है। ठीक है, ये एक रजिस्टर होता है नाइक्रोम वायर, तो उसको लेते हैं। तो अब यहाँ पर ये फोर सेल दिख रहे हैं आपको, ये दिख रहे हैं आपको यहाँ पर one two three four, four cells हैं। This is one, this is two, this is three and this is four. And ये क्या लिखा है आपका, वन पॉइंट फाइव वोल्ट ईच, मतलब हर एक की जो वैल्यू है वो वन पॉइंट फाइव वोल्ट है। तो इस एक्सपेरिमेंट में हम जो करने वाले हैं उसमें क्या है, पहले हम एक सेल को लगाएंगे, फिर हम दोनों में वोल्टेज भी मेज़र करेंगे वोल्ट मीटर में और एमीटर की रीडिंग लेंगे। फिर हम दो सेल्स को कंबाइन करेंगे, फिर रीडिंग लेंगे। फिर हम तीन सेल्स को कंबाइन करेंगे, फिर हम एमीटर और वोल्ट मीटर की रीडिंग लेंगे, और फिर हम चार सेल्स को भी कंबाइन करेंगे और फिर हम रीडिंग लेंगे। तो इस तरह से हमारी एक टेबल बनेगी पूरी, और उस टेबल में हम फिर देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे कि क्या हमारा जो रीडिंग है उसका हमने क्या निकाला, किस तरह से हमें रीडिंग ली है, किस तरह से वो अक्रॉस द वोल्टेज जब बढ़ रहा है नाइक्रोम वायर के तो उसी तरह से करंट भी बढ़ रही है, यही हमको देखना है। ठीक है, तो चलो देखते हैं इसको किस तरह करना है। इसको देखने के लिए क्या हम सिंपल सा एक, अ, सर्किट बना लेते हैं। ठीक है, अब ये जो सर्किट है इसमें क्या-क्या देख रहे हो पहले ये देख लो। इस सर्किट में आप देख रहे हो एक सेल हो गया ये, ठीक हो गया। मैंने एक ही सेल अभी लगाया, सिंगल सेल है, वन सेल लगाया हुआ है यहाँ पर अभी, राइट। तो एक सेल हो गया यहाँ पर। फिर हमने क्या लिया यहाँ पर, ये वोल्ट मीटर लिया है। वोल्ट मीटर क्यों लिया है भाई, मेज़र करने के लिए वोल्टेज को। ये क्या हमारा, ये हमारा एमीटर है, एमीटर क्यों लिया है? क्योंकि हमें करंट की रीडिंग नोट करनी है। ये क्या हमारा स्विच है, ठीक है, हमने स्विच लेना ही है, स्विच को ही तो ऑफ और ऑन करेंगे हम। अब हमारा ये भी देख लो कि किस तरह से कनेक्ट किया है। ये जो सेल का हमारा प्लस है, सेल के प्लस से आपका ये एमीटर का प्लस कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। यदि आप देखो तो एमीटर का प्लस भी इधर है ये, और ये सेल का प्लस है, दो, दोनों एक साइड है आपके, ठीक है। उसी तरह से आपने वोल्ट मीटर का भी यदि आप देखोगे तो वोल्ट मीटर का प्लस ये है और इसका भी प्लस यदि आप देखो तो इसी तरफ से आ रहा है, ये इस तरह से करके तो आ रहा है, तो यानी कि दोनों प्लस एक साइड हो गए। तो हमें यही करना है, जब हम वोल्ट मीटर को अटैच करें चाहे हम आमीटर को अटैच करें, हमें प्लस प्लस एक साइड रखने हैं बैटरी की साइड, बैटरी के प्लस की साइड कह सकते हैं, और माइनस बैटरी के माइनस की साइड। ये हमारा पूरा अरेंजमेंट हो गया। जो करंट की डायरेक्शन है वो भी हम शो करेंगे, किधर से शो करेंगे, फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, ठीक है, हमारा प्लस से माइनस की ओर, इस तरह से हमारा करंट की डायरेक्शन शो हुई है, ठीक है। अब हमने क्या किया, एक सेल जब लगा है तो हमने एमीटर की रीडिंग ली, राइट, और यहाँ पर हमने वोल्ट मीटर में भी रीडिंग ली, दोनों में रीडिंग ली। अब हम देखते हैं क्या हमने रीडिंग नोट की है। तो अब जो रीडिंग लेंगे इसकी, तो हम जब देखो रीडिंग लेने के लिए हमने एक टेबल बनाई है। ये टेबल में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने फर्स्ट कॉलम में क्या लिखा, सीरियल नंबर, कितनी रीडिंग लेंगे। दूसरे कॉलम में हमने क्या लिखा है, नंबर ऑफ सेल्स, कितने सेल्स यूज़ किए हैं। थर्ड कॉलम में लिखा है हमने current through the nichrome wire, this is the third column, ठीक है। यहाँ पर लिखा है current through the nichrome wire और ये हमने यहाँ पर आई की वैल्यू लिखी करंट की। फोर्थ कॉलम में हमने लिखा है potential difference across the nichrome wire, ठीक है, और ये हमारा वी की वैल्यू आ जाएगी। फिर लास्ट में हमने लिखा है वी अपॉन आई। तो हमने जब फर्स्ट रीडिंग ली है, हमने क्या किया, फर्स्ट रीडिंग में सेल एक ही लगाया है, सिंगल सेल लगाया है। सपोज मेरी रीडिंग अमीटर की वन एम्पियर आई और मैंने वोल्ट मीटर की रीडिंग ली, वो टू वोल्ट आई। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तो जो हमारा यहाँ पर टू वी अपॉन आई क्या होगा, टू वोल्ट, सीधी सी बात है, वी क्या है हमारा टू वोल्ट, आई कितना हमारा वन एम्पियर, तो हमने अपना अपॉन वन एम्पियर लिख दिया। अब चलिए देखते हैं दूसरी रीडिंग क्या है। दूसरी रीडिंग के लिए हमने क्या किया, हमने दो सेल लगा लिया। अब हमारे पास अभी एक सेल था, अब हमने दूसरा सेल भी लगा लिया। अब सेकंड सेल लगाने के बाद भी हमने क्या किया, रीडिंग ली, एमीटर की रीडिंग ली और इधर हमने वोल्ट मीटर की भी रीडिंग ली, ठीक है। ये जब हमने वोल्ट मीटर को लगाया, देखो ये अक्रॉस द नाइक्रोम वायर जो हमने रीडिंग लिखा है, तो ये हमारा ये नाइक्रोम वायर है, ये आर क्या हमारा, ये नाइक्रोम वायर है, ठीक है। और करंट भी हम इसके थ्रू ले रहे हैं, तो सीरीज़ में ही लगता है एमीटर तो, ठीक है। ये सब चीज़ें ध्यान रखना है कि वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल में लगना है और एमीटर आपका हमेशा सीरीज़ में लगना है। तो अब हम इसकी रीडिंग नोट कर लेते हैं। जब हमने दो सेल लगा लिए, रीडिंग नोट करते हैं।
तो अब हमारे दो सेल हैं, सेकेंड रीडिंग दो सेल हैं। करंट सपोज मेरी टू एम्पियर आई यहाँ पर और वोल्टेज आया हमारा फोर वोल्ट, ठीक है, कितना है हमारा फोर वोल्ट। अब जब फोर वोल्ट आया तो कितना हो गया हमारा वी अपॉन आई कितना हो गया four volt upon two ampere, यही आया। भाई हमने एमीटर की रीडिंग ली, उसमें सपोज मेरी रीडिंग टू एम्पियर आई और वोल्ट मीटर में रीडिंग सपोज फोर वोल्ट आई, समझ में आ रहा है ना। तो four volt upon two ampere correct हो गया। अब देखते हैं थर्ड रीडिंग तीन सेल के साथ, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये थर्ड सेल लगा लिया, थर्ड सेल लगा लिया, फिर से हमने वोल्ट मीटर की रीडिंग देखेंगे कि यहाँ पर क्या रीडिंग आ रही है, और हम देखेंगे एमीटर में क्या रीडिंग आ रही है, दोनों की रीडिंग देखेंगे, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, जब आप सेल चेंज करोगे उस समय स्विच को ऑफ भी करना होगा, राइट। तो अब हम रीडिंग फिर से देखते हैं कि हमारी रीडिंग क्या आई है आफ्टर द थ्री सेल्स, तीन सेल्स के बाद में हमारी रीडिंग में जो चेंज आया है उसको देख लेते हैं। तो अब हम रीडिंग जब देख रहे हैं तो हमारा क्या आया है, यहाँ पर तीन सेल हमने यूज़ किए तो रीडिंग में भी चेंज आ गया। रीडिंग में क्या चेंज आया, सपोज यहाँ पर थ्री एम्पियर हो गया और यहाँ पर हमारा क्या हो गया आपका सिक्स वोल्ट हो गया, ठीक है। जो अभी हमारी रीडिंग दो सेल में फोर वोल्ट थी, यहाँ पर कितनी हो गई हमारी सपोज सिक्स वोल्ट हो गई। अब सिक्स वोल्ट हो गई तो हमने वी अपॉन आई कितना किया, सिक्स वोल्ट अपॉन कितना हमारा एम्पियर है, थ्री एम्पियर, वो नोट कर लिया हमने, ठीक हो गया। अब हम क्या करेंगे, एक और रीडिंग लेंगे, फोर्थ रीडिंग चार सेल्स के साथ में, ठीक है, फोर सेल्स यूज़ करके। अब हमने यहाँ पर फोर सेल्स ले लिए, one two and three and four. तो जब हमने ये चार सेल्स लिए हैं तो हमने रीडिंग नोट कर ली इसकी, एमीटर की भी रीडिंग ली, ठीक है। रीडिंग ऑब्वियसली बढ़ेगी क्योंकि हमने चार सेल्स बढ़ाए हैं, यानी कि potential difference हमने बढ़ाया, potential difference बढ़ाया मीन्स ज़्यादा फोर्स से इलेक्ट्रॉन सब फ्लो करेंगे, ज़्यादा उनको एनर्जी मिल रही है, ज़्यादा इजीली फ्लो करेंगे तो करंट हमारी बढ़ गई। तो करंट बढ़ गई। अब हम देखते हैं रीडिंग क्या है। यहाँ पर रीडिंग हमने नोट करनी है, फोर्थ ऑब्जर्वेशन हमारी है फोर सेल्स के साथ में, ठीक है। सपोज मेरी जो एमीटर की रीडिंग है फोर, फोर एम्पियर है और जो वोल्ट मीटर की रीडिंग है वो एट वोल्ट है, ठीक है। तो एट वोल्ट है और ये फोर एम्पियर है, तो हमने क्या किया यहाँ पर एट वोल्ट लिखा अपॉन फोर एम्पियर, ये हमने रीडिंग नोट कर ली। अब ये सब जो नोट हम कर रहे हैं इसका कोई कंक्लूजन भी निकल रहा होगा। तो एक चीज़ इसमें नोट करने वाली है कि जो रेशो है, किस रेशो से बढ़ रही है। देखो करंट हमारा जितना हम वोल्टेज बढ़ाते जा रहे हैं तो एक कांस्टेंट रेशो से बढ़ रही है। यदि इसको डिवाइड जो कर रहे हैं हम, यहाँ पर देखो टू अपॉन वन है तो ये टू आया, फोर अपॉन टू भी आपका टू आया, सिक्स अपॉन टू भी आपका टू आया, एट अपॉन फोर भी आपका टू आया। यानी जिस रेशो से हमारा वोल्टेज बढ़ा उसी रेशो से हमारी करंट बढ़ी, इसीलिए तो हमारा वी अपॉन आई कांस्टेंट हो गया, ठीक होगा, राइट। इसका ग्राफ देख लेते हैं, यहाँ पर एक ग्राफ भी इसका इम्पॉर्टेंट है। तो सपोज ग्राफ के लिए मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर जब भी आप ग्राफ बनाते हो क्या करते हो, दो एक्सिस लेते हो आप, एक एक्सिस आपकी एक्स होती है और एक एक्सिस आपकी वाई होती है। यहाँ पर हमने वाई एक्सिस में क्या ले रहे हैं, हम वी ले रहे हैं, ठीक है, वी हम ले रहे हैं अक्रॉस द वाई एक्सिस, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या ले रहे हैं, एक्स एक्सिस पर आई ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या लिया हमने, आई लिया। अब हम क्या करेंगे, इस पर थोड़ा सा इन रीडिंग्स को लेकर के हम ग्राफ को प्लॉट करेंगे। सपोज ये मैंने ज़ीरो लिखा और इसमें हम करंट में ले लेते हैं यहाँ पर one two three four then five then six like this. यहाँ पर हम वोल्टेज ले लेते हैं two then four then six then eight like this, ठीक है। इसको हम यहाँ पर से यहाँ से हटा करके इधर लिख लेते हैं। अब हमने जो रीडिंग ली थी, देखो हमारा ये हो गया, हमारा आई एक्सिस, आई जो हो गया एक्स एक्सिस पर हो गया और वी हमारा वाई एक्सिस पर हो गया। तो हमने जो रीडिंग ली थी, हमारी रीडिंग क्या आई है, देखो फर्स्ट रीडिंग हमारी आई है वन एम्पियर, तो हम करंट लेते हैं वन एम्पियर। यहाँ पर हम वन एम्पियर पर एक ड्रॉ करेंगे और प्लस हमारा टू वोल्ट है, तो यहाँ से हमें टू वोल्ट लेना है और यहाँ से वन एम्पियर, ठीक है। ये हमने टू का लिया, यहाँ तक लिया वन तक, इस तरह से कर लिया। सेकेंड रीडिंग है हमारी टू एम्पियर एंड फोर वोल्ट, तो यहाँ टू एम्पियर और ये हमारा फोर वोल्ट आएगा, इस तरह से बन गया ये, ठीक है। थर्ड रीडिंग है हमारी three ampere and six volt. बहुत आसान है लेकिन बहुत समझने का है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपका। ये आता है in the form of numerical भी आता है, वैसे भी पूछा जाता है। लास्ट रीडिंग थी हमारी एट वोल्ट और फोर एम्पियर, तो यहाँ हमने ये इसको बना लिया। अब जब आप स्केल से बनाओगे तो, तो और अच्छा बन जाएगा, ये बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन आपका बनेगा, ठीक है, तो ये जो ग्राफ बनता है इसका स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनता है ये इस तरह से। तो यही हमारा इसका प्रॉपर ग्राफ बनता है जिसको हम कहते हैं वी आई ग्राफ। तो ये वी आई ग्राफ क्या है हमारा? वी आई ग्राफ है अक्रॉस द जो आपका नाइक्रोम वायर है उसके अक्रॉस आपका potential difference, ये आपका क्या है potential difference and current flowing through the nichrome wire. एक और चीज़ याद रखना, जो आपके सिंबल्स होते हैं, जैसा कि मैंने डायग्राम में आपके दिखाया है, ये जो आपका सिंबल है ये आपका resistance होता है, ये resistance का सिंबल है। और जब हम इसको इस तरह से करेंगे कि ऊपर एक एरो भी आ जाएगा, ठीक है, ये तो आपका resistance है और ये आपका वेरिएबल resistance है। तो ये दोनों सिंबल भी ध्यान रखना। तो यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलो Ohm's Law को देख लेते हैं, एक बार डेफिनेशन पढ़ लेते हैं अच्छे से, S.I. यूनिट वगैरह देख लेते हैं। तो डेफिनेशन क्या है Ohm's Law की? Ohm's Law states that the potential difference between the two points is directly proportional to the electric current at the constant temperature. ठीक है, तो जो आपकी वोल्टेज है that is directly proportional to current. तो सपोज मैं यहाँ पर लिखूं V is the voltage, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, आपके करंट के। तो इससे क्या पता लगता है, ये जो सिंबल होता है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इसका मतलब क्या होता है कि इफ V इंक्रीजेस, V बढ़ेगा तो क्या होगा, I भी इंक्रीज करेगा। And if V decreases, V decrease होगा तो I भी डिक्रीज होगा। यही तो होता है इसका मतलब, V ऊपर जाएगा I भी जाएगा। ठीक है, और आपने देख ही लिया एक्सपेरिमेंट में कि उसी रेशियो से भी बढ़ता है। अब यदि हम इसको कांस्टेंट साइन को हटाएंगे तो हमारा फार्मूला बन जाएगा V is equal to I R। यहाँ पर ये जो R है ना, यही resistance है। R क्या है, resistance है, और ये क्या है, कांस्टेंट भी है। ठीक है, कैसे कांस्टेंट है, देखो यदि मैंने V is equal to I R लिखा है और यदि मैं लिख दूं V upon I is equal to R, तो हम जब is equal to हटाते हैं, प्रोपोर्शनल साइन हटाते हैं तो हमारे पास क्या मिलता है, हमको कांस्टेंट मिलता है। और ये हमने एक्सपेरिमेंट में भी देखा, हमने देखा कि ठीक है, हमने जितनी भी रीडिंग्स ली और उनका V upon I किया तो हमारे कांस्टेंट आ रहा था ना। ठीक है, तो ये आपका R resistance है। Resistance की आपको ध्यान होगा, मैंने अभी आपको बताया था, क्या बताया था, याद करो, यस, ठीक, वेरी गुड, कि ये अपोज करता है करंट को, ठीक है। तो हमारा अब अपोज करता है करंट को, तो हमने क्या देखा यहाँ पर, V is equal directly proportional to I। तो यानी कि जो करंट है वो डायरेक्ट, अ, किस पे डिपेंड कर रही है, करंट डिपेंड्स ऑन, देखो करंट किस किस पर डिपेंड करती है, current depends on potential difference that is V, and at the same time current also depends on R that is resistance. Current इस पर भी डिपेंड करती है, इस पर कैसे डिपेंड करती है देखो, यदि हम देखें ये हमारा क्या है, I is equal V upon I is equal to R, right. तो यदि हम देखें तो I is equal to क्या हो जाएगा आपका, V upon R, यही तो बनेगी, अ, जो आपका फॉर्मूला है भाई, I और R तो मल्टीप्लाई कर रहा है, तो जब I करोगे तो I is equal to V upon R। जब हमने I is equal to V upon R लिखा तो इसका मतलब क्या हुआ कि I is inversely proportional to R। अब इस कंडीशन में क्या होगा, यदि आपका I R इंक्रीज करेगा तो I डिक्रीज करेगा, और यदि आपका R डिक्रीज करेगा तो I इंक्रीज करेगा। इसको दूसरे तरह से भी समझ लो, R क्या है, resistance है, resistance क्या करता है, अपोज करता है करंट को। तो जब करंट को अपोज करेगा तो यदि ज़्यादा अपोज करेगा यानी कि ज़्यादा resistance होगा तो करंट कम हो जाएगी, कम अपोज करेगा तो करंट ज़्यादा हो जाएगी। सिंपल सा हो गया, आ गया समझ में? तो ये आपको समझ में आ गया। ये फार्मूला देखो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं ये, V is equal to I R, V upon I is equal to R लिख सकते हो और R लिख सकते हो और I is equal to V upon R लिख सकते हो। तो ये आपको बहुत ध्यान से करना है, ये सारे इन पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स आएंगे। This is very very important Ohm's law. मैंने शुरू से आपको जो एक्सपेरिमेंट दिखाया उसमें आपने समझ लिया होगा। अच्छा, एक और चीज़ आपको बता दूं मैं यहाँ पर, अभी तो इसकी यूनिट भी बतानी है। देखो जो हम resistance की बात कर रहे हैं तो resistance में क्या है, कई तरह के मटेरियल हो सकते हैं। आपने पढ़ा है conductor पढ़ा है, आपने पढ़ा है इंसुलेटर, ठीक है। लेकिन एक और चीज़ होती है जो हम इसके बीच में लिख सकते हैं, जो कि होती है आपकी रेजिस्टर। बीच में क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि वो इन दोनों के बीच में है, ठीक है। इसको हम लिख देंगे रेजिस्टर और यहाँ पर हम लिख देंगे इंसुलेटर। Conductor क्या होता है, इसमें conductor वो मटेरियल होगा जिसमें resistance बहुत कम होगा, एकदम निल होगा, इजीली करंट फ्लो होगी। Means it allows the current, it allows the current to flow in a conductor. और resistor क्या होगा, it resist the current. अब रेजिस्ट क्यों करेगा ये, यहाँ पर भी लिख दो फ्लो ऑफ करंट, ठीक है ना। It resist means इसमें जो resistance है, देखो इसमें resistance क्या होगा, conductor में क्या होगा, resistance निल होगा या बहुत कम होगा। यहाँ पर जो क-, आर होगा, resistance होगा, वो कुछ अप्रिशिएबल होगा, मतलब वो ऐसा होगा कि यस वो उसको इफेक्ट डालेगा करंट के फ्लो को। इंसुलेटर में आर जो है बहुत हाई होगा। आया समझ में? तो जो इंसुलेटर होंगे it does not allow the flow of current, यहाँ पर करंट का फ्लो बिल्कुल भी ये अलाउ नहीं करेंगे जो resistance होंगे। तो ये तीन टर्म्स आपने देख ली, अ, इस conductor, resistor and insulator. अब इसकी S.I. unit देख लेते हैं resistance की। तो resistance की डेफिनेशन क्या लिखेंगे हम, it is the property of conductor to resist the flow of charges. यही हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि resistance क्या होता है, अपोज करता है जो कि चार्जेस के फ्लो को, ठीक हो गया। और इसकी जो यूनिट होगी वो क्या होगी, S.I. unit ohm होती है, ये याद रखना। और इसको इस तरह से ओमेगा साइन से आप इसको रिप्रेजेंट करते हो। तो फॉर्मूला हमने देख लिया था, क्या था हमारा formula, R is equal to V upon I, यही हमने डेराइव किया था अपने Ohm's Law में। तो ये डेफिनेशन तो आती है कि resistance की डेफिनेशन क्या है, ये करंट की या वोल्टेज की, potential difference की, लेकिन साथ में ये भी आती है 1 एम्पियर की डेफिनेशन आ गई, 1 वोल्ट की आ गई, तो उसी तरह से 1 ohm की भी डेफिनेशन आती है। तो 1 ohm की डेफिनेशन क्या लिखोगे, देखो अब सीधी सी बात है, यदि R is equal to V upon I है और R ohm है, तो 1 ohm ये कब होगा, जब वोल्टेज भी 1 होगा और करंट भी 1 होगा, तभी तो आपका ये 1 ohm हो सकता है। तो हम इसको डिफाइन कैसे करेंगे, देखो डिफाइन करने के लिए हम लिखेंगे if the potential difference across the two ends, यदि दो एंड्स पर जो आपका potential difference है conductor का वो 1 वोल्ट है और उसके अक्रॉस करंट कितनी फ्लो हो रही है 1 ampere and the current through it is 1 ampere, then the resistance R of the conductor is 1 ohm. ये आपकी डेफिनेशन है और इसी तरह से आप लिख लोगे यहाँ पर 1 ohm is equal to 1 volt upon 1 ampere. तो समझ में आ गया होगा हमने यहाँ पर आज क्या-क्या पढ़ लिया, Ohm's Law को अच्छे से पढ़ लिया, साथ में हमने resistance पढ़ लिया, Ohm's Law का ग्राफ देख लिया, उसका एक्सपेरिमेंट देख लिया, किस तरह से हमारा वोल्ट मीटर और एमीटर का यूज़ है वो देख लिया, किस तरह से हमारा वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ रही है वो देख लिया, और resistance हमारा करंट के फ्लो को कम करता है। करंट हमारी दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, potential difference पर और resistance पर। Potential difference बढ़ेगा करंट बढ़ेगी, resistance बढ़ेगा करंट घटेगी। ठीक है, potential difference के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और resistance के इन्वर्सली। तो ये सारी चीज़ें हमने देख ली हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
पूरा वीडियो अच्छे से देखना और यदि कहीं पर कोई चीज़ भी क्वेरी है तो उसको आप पूछ सकते हो। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देख के आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप प्रिपेयर हो जाएंगे न्यूमेरिकल्स के लिए। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए have a great day. Thank you for watching the video.